नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सबका माइन क्रिप्टो में दोस्तों मेरे जो प्रिविएस वीडियो थी उसमें मैंने आपको बताया था सिदरा बैंक की कैसी करनी है वो सब बेसिक पॉइंट था अगर आपने वो सही तरह के से फॉलो किया है तो आपकी भी केवाईसी कंप्लिट हो जाएगी मैंने जो केवाईसी की थी वो प्रोसेसिंग में गई थी लगबग तीन दिन के बाद मेरा ये अनकंप्लिट का साहिन आया है तो मुझे ये अभी कंप्लिट करना है आप लोगों को भी ये साइन आया होगा तो आगे का स्टेप क्या करना है क्या प्रोसेस होगा ये वीडियो में आगे चलके पता चल जाएगा बस वीडियो को without skip किये end तक देखना है कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करके जरूर पूछ लेना तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते सबसे पहले आपको क्या करना है अगर आपके पास भी अनकंप्लिट का साइन आया है तो आपको उस पे किलिक करना है जिसका नहीं आया है उसको अब भी wait करना है और जिन लोगों का आया है ये अनकंप्लिट का साइन ये red कलर में देख रहा है नीचे उस पे आपको किलिक करना है किलिक करने के बाद दोस्तों हमने जो वहाँ पे select किया था जैसे अपना document दिया था orders में या फिर personal ID में driving license में वो यहाँ पर show करेगा जो document type में हमने select किया था मैंने orders में किया था और मेरी country वगेरा मैंने select किया तो मुझे वो सब यहाँ पर show करेगा आपको check करना है same way है अगर same way नहीं है तो आपको फिर से एक बार apply करना है यह सब check करने के बाद थोड़ा सा scroll करके ऊपर चलते है scroll करने के बाद दोस्तों आपको यह show करेगा आपके document की front side और back side इसको आपको check करना है यह perfect है अगर यह perfect नहीं है तो यह जो delete option है उसको अब delete करके फिर से apply कर सकते हो कि वैसे के लिए बट यह जो back side है यह optional है तो इसको मैं delete करूगा तो भी मुझे कोई problem नहीं होगा जो front side है वो very important होगी इसलिए उसको delete नहीं कर सकते हम अगर गलत है तो हम change कर सकते फिर से apply कर सकते हैं यह सब check करने के बाद दोस्तों फिर से आपको थोड़ा सा scroll up करना है scroll up करने के बाद दोस्तों आपके सामने आपके document का data show करेगा आपको check करना है इसमें कुछ text add किये होगे उसको आपको delete करना है मैं आपको दिखाओगा क्या delete करना है क्या रखना है यहाँ देख सकते हो दोस्तों यह जो id नंबर दिखाया मेरा यहाँ पर लिखा government of india बट यहाँ पर इन्होंने गलट type किया है government all india यह all का spelling a double yl होता है इन्होंने ol किया है तो मुझे यह all की जगा off करना होगा तो यह जो yl है इसको मैं delete करूगा और yl की जगा मुझे if type करना है यह mistake जो है यह correct करने के बद आपको confirm करना है यह देख सकते हो उपर green color में हमको pop-up भी आ गया नीचे जो दिया है date of birth वह already select होगा तो वैसे ही रहने देना है बस check करना है वो सही है या गलत है मेरा already select नहीं हुआ है बस यहाँ पर नीचे छोटे से इसमें show कर रहा है बट मुझे मेरी date of birth manually type करने पड़ेगी दोस्तो date of birth select करने के बाद आपको यह नीचे confirm पे क्लिक करना है confirm पे क्लिक करने के बाद उपर हमारा एक successful का pop-up आ जाएगा इसको और थोड़ा उपर करते है थोड़ा उपर करने के बाद दोस्तों हमारी जो nationality है जो हमारी country होगी उस country का हमको यह show करेगा बट यहाँ पे इंडिया से प pop-up आ जाएगा यह pop-up आने के बाद हमारा successful हो जाएगा जो नीचे अपना photo होगा उस photo को check करना अपना ही photo है या दूसरे का photo है वो photo यही show करेगा जो आपके आधर card पे जो भी document पे show होगा photo वही photo आपको crop करके यहाँ पे show करेगा बस आपको देखना है यह सही photo है या गलत photo है तो मेरा यह सही photo है तो मैं इसको confirm करता हूँ confirm करने के बाद फिर से मुझे pop-up आएगा अब हमारा photo भी select होगा है यहाँ पे थोड़ा उपर करने के बाद हमको यह expiry date और release date मांगीगा अगर आपने आधार card से KYC किये है तो इंडिया के आधार card पे expiry date या फिर release date नहीं हो सिगनीचर नहीं होता है तो यह आधार card को भी हम skip करेंगे थोड़ा और उपर चलने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमको first name second name third name fourth name सब पूछेगा तो हमको यह first name देना जरूरी है जैसे आपका जो भी first name होगा आपका जो original name होगा वह यहाँ पर देना है जो document पर होगा आपका वह यहाँ पर enter करना है first name देने के बाद दोस्तों यहाँ पर confirm पर click करना है confirm पर click करने के बाद फिर से आपके सामनी यह option आजाएगा successful का तो second name अपना नहीं देना है आपका अगर second name होता है तो आप दे सकते हो यह optional है इसको हम छोड़ सकते है बढ़ हमारा यह जो नीचे और करेगे तो देख सकते हैं last name है last name देना जरूरी है तो last name भी हमको देना पड़ेगा last name देने के बाद दोस्तों यह नीचे दिया है place of birth place of birth मतलब अपना जनम स्तान होता है जहाँ पर आपका जनम हुआ है उस तान का जो भी गाव का होगा city का होगा उसका नाम यहाँ पर enter करन है जितना भी confirm का option आता है पर उससे पहले आपको check करना है आपने जो भी information दी है वो सही है या गलत है एक बार reject कर लेना तो मैं यहाँ पर confirm कर लेता हूँ दोस्तों मैंने confirm करने के बाद मेरा जो surname में उसमें थोड़ी problem आ रही थी क्योंकि इनका जो AI है वो मेरा document पे मेरा surname find नहीं कर पा रहा तो उसके वज़े से इन्होंने मेरी image है वो crop नहीं कर पाया तो अपने को manually crop करना है आपको क्या करना है यह जो edit image है यहाँ पर जाना है और अपना जो surname में बस उतना ही यहाँ पर crop करके यहाँ पर submit कर देना है और उतना ही अपने surname के जितना ही यहाँ पर photo इतना होने के बाद आपको यह पर confirm कर देना है मैंने confirm करने के बाद यह देखो यह मेरा successful हो गया यह सब confirm होने के बाद दोस्तों आपको wait करना है आपकी जो KYC है वह pending में जाएगी कुछ processing का time लेगा उसके बाद आपकी KYC अपरूव हो जाएगी मैंने जो जो step बताया वो सब properly follow करना है कुछ भी मिश्टेक करते हो तो आपको के वाइसी पेंडिंग में ही रहेगा यह फिर आपको रियो अप्रूब करना पड़ेगा आज के लिए इतना है था दोस्तों अगर वीडियो पसंद आती है दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो हम मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए कीप माइनिंग एंड बाइबाइ थैंक यू